हेलो एवरीवन, मैं अदिति एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। तो आज की वीडियो का जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टॉपिक का नाम है भारत में वर्तमान में कौन क्या है 2024। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपका हाल फिलहाल में ही कोई एग्जाम है गवर्नमेंट, तो देखिए उसमें जो है अपॉइंटमेंट से जुड़े क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। अपॉइंटमेंट से जुड़े जो है वन और टू क्वेश्चन ज़रूर आते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो आपको जो भी अपॉइंटमेंट से जुड़े क्वेश्चंस पढ़ने हैं वो एकदम अपडेटेड लिस्ट वाले पढ़ने हैं, ठीक है। तो मैं आपके लिए ये आज कंप्लीट वीडियो लेकर आ गई हूँ जिसमें कि मार्च 2024 तक सभी अपडेटेड लिस्ट मैंने जो है इसमें इंक्लूड कर ली है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 100 क्वेश्चंस का आज का हमारा सेशन रहेगा। एमसीक्यू फॉर्मेट में हम सभी क्वेश्चंस कवर करेंगे विद एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहिए, आपके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूज़फुल वीडियो रहेगी आपके सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, और काफ़ी ज़्यादा जो है मैं आपको एक्स्ट्रा एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी देने वाली हूँ। तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा बिना स्किप किए हुए, और आपको जो है आपके एग्जाम में वन और टू क्वेश्चन श्योरली देखने को मिलेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, सूरत डायमंड बोर्स का जो नया अध्यक्ष है फ्रेंड्स वो किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर इसका आपका क्या है? Option number A, Govind Dholakia जो है फ्रेंड्स ये सूरत डायमंड बोर्स के नए अध्यक्ष बन गए हैं। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं क्वेश्चन से रिलेटेड। तो देखिए सूरत डायमंड बोर्स ने जो है गुजरात से राज्यसभा सांसद गोविंद ढोलकिया को अपना नया अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया है। गोविंद ढोलकिया जो है फ्रेंड्स ये वल्लभ भाई पटेल का स्थान इन्होंने लिया है। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट बता देती हूँ आपको मैं इसी क्वेश्चन से रिलेटेड। देखिए क्वेश्चन में बात आई है सूरत डायमंड बोर्स के नए अध्यक्ष की, तो मैं आपको बता दूं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए जो सूरत डायमंड बोर्स है फ्रेंड्स ये अमेरिका के रक्षा मंत्रालय पेंटागन को पछाड़कर जो है भारत का अब मतलब भारत में अब दुनिया का जो है सबसे बड़ा कार्यालय भवन जो है वो बन गया है सूरत डायमंड बोर्स में, ठीक है। कि आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट अपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, प्रसार भारती के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number D, Navneet Kumar Sehgal जो है ये प्रसार भारती के नए अध्यक्ष बन गए हैं। इमेज के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें। तो देखिए नवनीत कुमार सहगल जो है ये प्रसार भारती के पूर्व अध्यक्ष ए सूर्य प्रकाश का जो है स्थान लेंगे। क्वेश्चन में बात फ्रेंड्स प्रसार भारती की आई है, आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं। तो ये जो है ये एक सांविधिक स्वायत्त निकाय है जो कि देश का सरकारी प्रसारण केंद्र है। बात करें इसकी स्थापना की तो प्रसार भारती की स्थापना जो है फ्रेंड्स ये 23 नवंबर 1997 को करी गई थी। और प्रसार भारती के जो प्रथम अध्यक्ष थे फ्रेंड्स उनका नाम था निखिल चक्रवर्ती, ठीक है। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है आपकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए है। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि NCST।
इसकी जो अध्यक्ष है फ्रेंड्स वो कौन नियुक्त हुए हैं? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, किशोर मकवाना जो है ये न्यू अध्यक्ष अपॉइंट हो गए हैं फ्रेंड्स एनसीएससी के। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की बात आई है क्वेश्चन में। इसकी जो स्थापना है फ्रेंड्स ये आपकी 1978 में हुई थी और ये जो है एक संवैधानिक निकाय है। साल 2003 में हुए 89th संविधान संशोधन के तहत जो है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग को जो है दो अलग-अलग आयोगों में बांटा गया है। ये दो आयोग हैं आपकी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग अनुच्छेद 338 के तहत और अनुसूचित जनजाति आयोग अनुच्छेद 338 के क के तहत, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन आज का इस इंपॉर्टेंट सेशन का, लोकपाल के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए रहेगा, अजय मानिक राव खानविलकर जो हैं ये लोकपाल के नए अध्यक्ष बन गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं क्वेश्चन को और डीपली समझने के लिए। तो देखिए, न्यायमूर्ति खानविलकर जो है इन्हें भारत में दूसरे लोकपाल अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ये जो है ये पिनाकी चंद्र घोष का स्थान लेंगे, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है कि किसका स्थान इन्होंने लिया है। लोकपाल के नए अध्यक्ष, लोकपाल में एक अध्यक्ष और आठ सदस्य जो हैं वो होते हैं, जिनमें कि 50% न्यायिक सदस्य होते हैं और इनके सदस्यों का जो कार्यकाल है फ्रेंड्स ये आपका होता है पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु तक, ठीक है। इससे जुड़ा मैं आपको एक अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट बताती हूँ। तो देखिए, लोकपाल के पास जो है सरकार के प्रमुख पदों पर रहने वाले व्यक्तियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करने का जो है एक प्रमुख अधिकार होता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने याद रखना है लोकपाल से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं आज के। तो देखिए, इंडियन स्टील एसोसिएशन यानी कि आईएसए के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हो गए हैं उनका क्या नाम है? तो option number A right answer है नवीन जिंदल जो है फ्रेंड्स ये इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बन गए हैं। फ्रेंड्स, क्वेश्चन में बात आई है इंडियन स्टील एसोसिएशन की। बात करें इसकी स्थापना की तो इसकी स्थापना जो है ये आपकी 2014 में करी गई थी। करंट में अगर बात करें इसके हेडक्वार्टर्स की तो हेडक्वार्टर्स इसके हैं आपके नई दिल्ली में। और इंडियन स्टील एसोसिएशन के अनुसार जो है ये भारत की कच्चे इस्पात उत्पादन के पैंसठ प्रतिशत भाग का प्रतिनिधित्व जो है वो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि सीवीसी का सतर्कता आयुक्त जो है वो किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए रहेगा, ए एस राजीव जो है फ्रेंड्स ये सीवीसी के नए सतर्कता आयुक्त नियुक्त हुए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, federation of Indian export organisation का नया अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number B, Ashwini Kumar जो है फ्रेंड्स, इन्हें federation of Indian export organisation का नया अध्यक्ष नियुक्त करा गया है। क्वेश्चन में हमारे बात आई है federation of Indian export organisation की। आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं, ठीक है, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो देखिए, करंट में जो इसके महानिदेशक एवं सीईओ हैं उनका नाम है डॉक्टर अजय सहाय। बात करें इसके गठन की तो फ्रेंड्स इसका जो गठन है ये आपका 1965 में करा गया था और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं ये नई दिल्ली में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2024 में भारत सरकार की प्रवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number A, Shefali B Sharan जो है फ्रेंड्स, इन्हें मार्च 2024 में भारत सरकार की प्रवक्ता के रूप में जो है नियुक्त करा गया है। फ्रेंड्स देखिए, जो मैं आपको क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करवा रही हूँ, अगर आपको उसके आंसर्स पहले के ही पता है तो आपने मुझे जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि इन हंड्रेड क्वेश्चन में से जो है आज हमने कवर करे, जितने भी हंड्रेड क्वेश्चन कवर करेंगे, कि इनमें से आपको कितनों के आंसर्स जो थे वो पता थे, ठीक है, एकदम अपडेटेड लिस्ट के साथ, ठीक है, अपडेटेड जो आंसर करंट में जो उस पद पे अपॉइंटेड है उनके बारे में आपने बताना है। फ्रेंड्स आपने मुझे ये भी बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट कैसा लगा, ठीक है। वीडियो में जो है मैंने एकदम सिलेक्टेड टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस इंक्लूड करे हैं जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे और एकदम अपडेटेड लिस्ट के साथ है। तो वीडियो के आपने कमेंट सेक्शन में एक तो ये बताना है मुझे कि हंड्रेड में से आपको कितने क्वेश्चंस के आंसर्स पहले के पता थे, आपको पता लगेगा आपका जो है अपने गवर्नमेंट एग्जाम के प्रति कितना रिविजन हो चुका है या फिर आप कितने तैयार हो अपने अपकमिंग गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। और ये भी आपने बताना है कि आपको वीडियो की क्वालिटी कंटेंट कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पे चाहिए ये भी आप हमें जो है कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो देखिए, इस क्वेश्चन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं। सबसे पहले तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय की जानकारी के अनुसार जो शेफाली बी शरण है इन्हें प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक का प्रभार जो है ये संभालेंगी। 2014 के बाद जो है फ्रेंड्स शेफाली बी शरण पीआईबी की प्रधान महानिदेशक बनने वाली जो है पहली महिला ऑफिसर हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है आपका भारतीय सेना के जो नए उप प्रमुख बन गए हैं उनका क्या नाम है? तो भारतीय सेना के नए उप प्रमुख बन गए हैं, उनका नाम बताना है आपको, ठीक है, ये रिसेंट में ही चेंज हुए हैं। तो देखिए उपेंद्र द्विवेदी जो हैं ये आपके भारतीय सेना के नए उप प्रमुख बन गए हैं। भारतीय थल सेना की बात करें फ्रेंड्स, इसका जो मुख्यालय है ये नई दिल्ली में है। स्थापना इसकी हुई थी 26 जनवरी 1950 को और जो इसका आदर्श वाक्य है वो आपको याद रखना है, सेवा परमो धर्मा जो है वो जो है इसका आदर्श वाक्य है, स्वयं से पहले सेवा, ठीक है, ये इसका मतलब है।
नेक्स्ट आपका भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स देखिए, राजीव कुमार जो है ये नए मुख्य चुनाव आयुक्त बन गए हैं हमारे इंडिया के। ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मार्च 2024 में ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को जो है फ्रेंड्स चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है, ठीक है। ये भी आपने पॉइंट ध्यान में रखना है। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको कवर करवा रही हूँ ना, वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जो है लाभदायक सिद्ध होंगे आपके अपकमिंग एग्जाम्स में। उनमें से भी काफ़ी सारे आपके क्वेश्चंस जो हैं वो निकल जाएंगे, ठीक है। तो आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी स्किप नहीं करने हैं, वो भी आपको ध्यान से देखने हैं। देखिए, अब हमने बात करी मुख्य चुनाव आयुक्त की, तो आपको उपचुनाव आयुक्त के बारे में बता देती हूँ। उनका नाम है अजय भादु। भारतीय निर्वाचन आयोग जो है फ्रेंड्स, इसकी बात आई है ना क्वेश्चन में, तो इसकी जो स्थापना है ये 25 जनवरी 1950 को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, मार्च 2024 में किसे चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों, ज्ञानेश कुमार और सुखवीर सिंह संधू। इसी क्वेश्चन से रिलेटेड जो है मैं आपको तीन अन्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा देती हूँ जो कि इसी क्वेश्चन में से आपका निकल जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हमने अभी बात करी है चुनाव आयुक्त की, ठीक है। ये बने हैं मार्च 2024 में ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू हमारे नए चुनाव आयुक्त, ठीक है। अगर वहीं हम बात करें मुख्य निर्वाचन आयुक्त की, तो उनका नाम है राजीव कुमार। पहले निर्वाचन आयुक्त कौन थे अच्छा हमारे, तो उनका नाम क्या है? सुकुमार सेन। चुनाव आयोग जो है फ्रेंड्स, इसमें जो है तीन सदस्य होते हैं, ये भी आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट है हमारा संसद सुरक्षा का प्रमुख जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer is option number A, Anurag Agarwal को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Right answer is option number C, Anil Kumar Lahoti जो है, इन्हें फ्रेंड्स भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण जो है इसकी स्थापना हुई थी 20 फरवरी 1997 को, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स है। करंट हम अध्यक्ष की बात करें भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण की, तो उनका नाम है अनिल कुमार लाहोटी। नेक्स्ट है आपका भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी के जो सीईओ बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का, रघुराम अय्यर जो है फ्रेंड्स ये भारतीय ओलंपिक संघ के नए सीईओ बन गए हैं। क्वेश्चन में हमारे बात आई है भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी की। देखिए इसके जो करंट अध्यक्ष है उनका नाम है पीटी उषा। 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है और इसके जो संस्थापक हैं आईओसी के वो हैं हैरी बक और आर्थर नॉयरेन।
नेक्स्ट इज़ केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई, इसके जो नए अध्यक्ष हैं वो अपॉइंट हो चुके हैं, तो उनका क्या नाम है? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number D, Rahul Singh जो है ये सीबीएसई के नए अध्यक्ष बन गए हैं। इन्होंने जो है फ्रेंड्स निधि छिब्बर का स्थान लिया है और सीबीएसई जो है इसकी स्थापना 1929 में हुई थी। नई दिल्ली में इसके जो है वो है हेडक्वार्टर्स। ध्येय ध्येय वाक्य जो है इसका वो है अस्तो मा सद्गम्य, यानी कि हे प्रभु हमें असत्य से सत्य की ओर ले चलो। नेक्स्ट हमारा संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि जो है फ्रेंड्स वो कौन बने? तो वो बन गए हैं आपके अरिंदम बागची, यानी कि option number B is the correct answer of this question. संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन, इसकी जो स्थापना है इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। मुख्यालय कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है। करंट अध्यक्ष कौन है? Antonio Guterres. Next question, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है दलजीत सिंह चौधरी, यानी कि option number B is the correct answer. Image के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। एसएसबी जिसे कि सशस्त्र सीमा बल कहा जाता है, इसका जो आदर्श वाक्य है वो है सेवा, सुरक्षा और भाईचारा। नई दिल्ली में इसके मुख्यालय है फ्रेंड्स और 20 दिसंबर 1963 को जो है एसएसबी का गठन करा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया है? Right answer is option number B, doctor Arvind Panagariya जो है फ्रेंड्स इन्हें केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त कर दिया है। अगर वही हम बात करें पंद्रहवें वित्त आयोग की तो उनका क्या नाम था? एन के सिंह। ठीक है, पंद्रहवें वित्त आयोग का नाम भी आपने याद रखना है। वित्त आयोग के बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता दूं तो वित्त आयोग जो है एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत जो है इसका प्रावधान दिया गया था। केंद्र और राज्यों के बीच जो भी फ्रेंड्स पैसा जो है जो बंटता है वो कैसे बंटेगा, कितना बंटेगा, इसकी जो देखरेख है वो आपकी करता है वित्त आयोग। ठीक है, नेक्स्ट हमारा केंद्र सरकार ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ का महानिदेशक जो है वो किसे नियुक्त करा? तो फिर सीआरपीएफ के नए डीजी अपॉइंट हो गए हैं अनीश दयाल सिंह, यानी कि option number A is the correct answer. केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 1939 में हुई थी। मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। करंट महानिदेशक कौन बन गए? अनीश दयाल सिंह। नेक्स्ट इज केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली पहली महिला कौन बनी? तो सीआईएसएफ की जो है प्रमुख बनने वाली फ्रेंड्स जो पहली महिला है वो आपकी बन गई है Neena Singh. Option number B is the correct answer of this question. Image के थ्रू आप नीना सिंह जी को देख सकते हैं। सीआईएसएफ से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं। तो 1969 में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं, अध्यक्ष हैं करंट नीना सिंह।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के जो नए अध्यक्ष हैं वो कौन बन गए? Right answer is option number B Anish Shah. FICCI जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 1927 में हुई थी और नई दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय सरकार ने भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल यानी कि आईटीबीपी का जो नया महानिदेशक है वो किसे नियुक्त करा है? तो आईटीबीपी के जो नए महानिदेशक बन गए हैं वो बन गए हैं Rahul Rasgotra. Option number B is the correct answer. ITBP जो है फ्रेंड्स आपकी, इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1962 को। मुख्यालय की बात करें, मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। महानिदेशक कौन है करंट में? राहुल रसगोत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त यानी कि सीआईसी जो हैं वो कौन बने? Right answer is option number A Hira Lal Samariya. Next is research and analysis wing यानी कि रो के जो नए प्रमुख बन गए हैं उनका क्या नाम है? तो फ्रेंड्स इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी जो है इसके जो नए वो बन गए हैं प्रमुख, उनका नाम है Ravi Sinha. Option number B correct answer रहेगा। रो जो है इसका फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ठीक है। 21 सितंबर 1968 को इसकी स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है आपका रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बन गई? तो रेलवे बोर्ड की जो पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बन गई हैं वो बन गई हैं जया वर्मा सिन्हा, यानी कि option number A correct answer है। रेलवे की बात आई है तो भारतीय रेलवे से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं। स्थापना इसकी हुई थी 16 अप्रैल 1853 को, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर्स हैं। अश्विनी वैष्णव जो है वो करंट रेल मंत्री हैं, रेलवे मंत्री हैं हमारे देश के। नेक्स्ट है हमारा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हो गए हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number D justice Prakash Srivastava जो हैं ये एनजीटी के नए अध्यक्ष अपॉइंट हो गए हैं। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 18 अक्टूबर 2010 को, नई दिल्ली में जो है इसका हेडक्वार्टर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लगातार तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Right answer is option number A Jay Shah को। तो जय शाह जो है इन्हें लगातार तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन में बात आई है एसीसी की, तो इसकी जो स्थापना है फ्रेंड्स ये 19 सितंबर 1983 को हुई थी। बात करें मुख्यालय की, वो है आपकी कोलंबो श्रीलंका में। और जय शाह जो है ये करंट अध्यक्ष हैं एशियाई क्रिकेट परिषद के। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, रक्षा मंत्रालय के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number A Sameer Kumar Sinha. Next question, जनवरी 2024 में रेलवे बोर्ड के सचिव का पदभार जो है वो किसने संभाला है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number D Aruna Nair ने।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विदेश मंत्रालय के जो नए प्रवक्ता बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Randhir Jaiswal जो है ये विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बन गए हैं। और भारत के जो करंट विदेश मंत्री हैं उनका नाम भी आपको याद रखना है, सुब्रमण्यम जयशंकर जो है ये करंट हमारे विदेश मंत्री हैं इंडिया के, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में जो है वो किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number C, Pramod Agarwal जो है फ्रेंड्स, इन्हें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना नाइन्थ जुलाई 1875 को हुई थी और मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक जो है वो किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number C, Shrimati Kanchan Devi को। Indian Council for of Forestry Research and Education जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 1986 को की गई थी। बात करें इसके मुख्यालय की, तो इसके जो मुख्यालय हैं वो देहरादून में है और ये जो है ये एक स्वायत्त संस्था है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जेल महानिदेशक का पदभार जो है वो किसने संभाला? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? Option number A, Maheshwar Dayal ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के जो नए महासर्वेक्षक बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number D, Hitesh Kumar S Makwana जो है फ्रेंड्स, ये भारत के नए महासर्वेक्षक बन गए हैं। स्थापना इस पद की हुई थी 1767 को। भारतीय सर्वेक्षण भारत का राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण संगठन है, ठीक है। भारत के महासर्वेक्षक भारतीय सर्वेक्षण विभाग के जो है वो प्रमुख होते हैं। ये विभाग जो है ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन काम करता है। नेक्स्ट है हमारा सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के जो 28वें महानिदेशक बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Raghu Srinivasan. सीमा सड़क संगठन जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? 7 मई 1960 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे सुरक्षा बल सेवा के नए महानिदेशक जो हैं वो कौन बन गए हैं? Right answer is option number C, Manoj Yadav. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं। तो रेलवे सुरक्षा बल सेवा जो है, जिसे कि आरपीएफएस कहा जाता है, इसकी स्थापना सितंबर 1959 को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। इसी के साथ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का, भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के नए अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने हैं? तो वो बन गए हैं आपके आर माधवन, यानी कि option number B is the correct answer. Friends आपको जो है क्वेश्चन का लेवल देख के पता हो, चल ही रहा होगा कि वीडियो में जो है कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं और कितने अच्छे लेवल के क्वेश्चन जो है मैंने इंक्लूड करे हैं। फ्रेंड्स, आपने इस मेहनत के लिए जो है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है और अगर आप चैनल पे न्यू स्टूडेंट हैं, फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि आपको काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एग्जाम ओरिएंटेड जो है इस चैनल पे कवर अप करवाए जाते हैं। इन पे आते हैं, इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान जो है इसकी स्थापना 1960 को हुई थी। मुख्यालय इसके महाराष्ट्र के पुणे में है। करंट जो निदेशक हैं इसके, उनका नाम है भूपेंद्र कैंथोला और जो इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं उनका नाम हमने ऊपर ही डिस्कस करा, आर माधवन। नेक्स्ट है आपका भारत के सोलिसिटर जनरल जो हैं वो कौन बने हैं? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number C, Tushar Mehta. Solicitor general जो है फ्रेंड्स ये होता क्या है इसके बारे में जानते हैं। तो ये जो है भारत के लिए सोलिसिटर जनरल जो है ये देश का दूसरा कानून अधिकारी होता है जो कि अटॉर्नी जनरल की सहायता करता है, ठीक है। और भारत का जो महान्यायवादी है, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी जो है वो होता है। नेक्स्ट है हमारा भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के जो 25वें महानिदेशक बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, Rakesh Pal. Rakesh Pal जो है ये भारतीय तटरक्षक बल के नए जो है फ्रेंड्स महानिदेशक बन गए हैं। कौन से नंबर के? 25वें नंबर के। भारतीय तटरक्षक बल की बात आई है क्वेश्चन में। देखिए इसकी जो स्थापना है ये हुई थी 1978 को, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं और जो अतिरिक्त महानिदेशक बने हैं इसके वो बने हैं एस परमेश्वर। नेक्स्ट है आपका केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के जो नए निदेशक बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, प्रवीण सूद जो हैं ये सीबीआई के नए निदेशक बन गए हैं। सीबीआई की बात आई क्वेश्चन में, तो सीबीआई की जो स्थापना है ये कब हुई थी? 1 अप्रैल 1963 को। बात करें इसके मुख्यालय की, नई दिल्ली में इसके मुख्यालय है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो हमारी Current Affairs की लास्ट टू मंथ्स की फ्रेंड्स पेड पीडीएफ है, ठीक है, वो लॉन्च हो चुकी है। अगर आपको बाई करनी है आप हमारी वेबसाइट विजिट कर लीजिएगा www.ravibooks.pdf.com के नाम से है। वहीं आपको हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ भी मिल जाएगी। और अगर कोई इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट ये वीडियो देख रहा है तो उसको जो है इंग्लिश मीडियम में भी ये दोनों eBooks मिल जाएंगी, ठीक है। तो आपने वेबसाइट को ज़रूर विजिट कर लेना है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आपने ज़रूर चेकआउट कर लेना है। कमेंट सेक्शन में भी पिन रहता है कमेंट, वहाँ से भी आप जो है ईजिली बाई कर सकते हैं और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को जो है और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। फ्रेंड्स हमारा मोबाइल ऐप भी लॉन्च हो चुका है Ravi study I Q G K के नाम से, इसे भी आप प्ले स्टोर पर जाके जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए टॉपिक की ओर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका।
भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के जो चौदहवें निदेशक बने फ्रेंड्स, वो कौन बने? तो वो बन गए आपके विवेक भसीन, यानी कि option number A correct answer रहेगा। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है, इसकी स्थापना 3 जनवरी 1954 को हुई थी और मुंबई, महाराष्ट्र में इसके जो है हेडक्वार्टर्स है। नेक्स्ट है हमारा भारत के जो नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सी डी एस है फ्रेंड्स, वो कौन बने हैं? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट होता है। तो देखिए अनिल चौहान जो है ये भारत के नए सी डी एस है, option number C correct answer रहेगा। और जो हमारे फर्स्ट सी डी एस थे उनका नाम था जनरल बिपिन रावत जी। सी डी एस के पद का जो गठन है ये हुआ था 1 जनवरी 2020 को। नेक्स्ट है हमारा राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एन सी डब्ल्यू की जो वर्तमान अध्यक्ष है फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Rekha Sharma, option number B correct answer है। राष्ट्रीय महिला आयोग की बात आई है क्वेश्चन में, तो आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं। इसका जो गठन है फ्रेंड्स ये 1992 में किया गया था। बात करें इसके मुख्यालय की तो वो आपके हैं नई दिल्ली में। नेक्स्ट है हमारा भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष जो हैं वो कौन बनी? तो वो बन गई हैं Ravneet Kaur, option number C is the correct answer. भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की बात आई है क्वेश्चन में, तो देखिए इसकी स्थापना हुई थी 14 अक्टूबर 2003 को, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो वो आपके बन गए हैं बी वी आर सुब्रमण्यम जी। इसकी जो स्थापना है ना ये हुई थी 1 जनवरी 2015 को, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स है और करंट अध्यक्ष है इसके हमारे देश के पीएम नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई के नए महानिदेशक कौन बन गए? Right answer is option number D, Janardan Prasad. GSI जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 8 मार्च 1851 को हुई थी, कोलकाता में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं आज के इंपॉर्टेंट सेशन के। तो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के जो नए अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, K V Shaji. तो के वी शाजी जो है ये नाबार्ड के नए अध्यक्ष बन गए हैं। क्वेश्चन में बात नाबार्ड की आई है तो इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता दूं, 1982 में इसकी स्थापना की गई थी, मुंबई में इसके मुख्यालय लोकेटेड है। नेक्स्ट है हमारा रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के जो नए अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है समीर वी कामत, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम करेक्ट आंसर है। डीआरडीओ जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 1958 को की गई थी, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत की जो पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी फ्रेंड्स वो कौन बनी है? तो वो बनी है आपकी द्रौपदी मुर्मू जी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर रहेगा। संथाल जनजाति से इनका संबंध है और मयूरभंज ओडिशा से ये संबंधित है, ठीक है।
भारत की अगर बात करें उपराष्ट्रपति की तो उनका नाम भी आपको ध्यान में रखना है, जगदीप धनखड़ जी भारत के नए उपराष्ट्रपति हैं, चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति ये बने हैं। नेक्स्ट है हमारा भारत के नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल जो हैं फ्रेंड्स, वो कौन बन गए? तो वो बन गए हैं R Venkataramani. Option number A जो है आपका एकदम करेक्ट आंसर है। आर वेंकट रमनी जो है फ्रेंड्स, ये भारत के सोलहवें नंबर के महान्यायवादी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी के जो महानिदेशक बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Satyanarayan Pradhan जो है ये एनसीबी के नए महानिदेशक बन गए हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 17 मार्च 1986 को हुई थी, नई दिल्ली में इसके जो है हेडक्वार्टर्स है। फ्रेंड्स देखिए, हम इस क्वेश्चन में जो है काफ़ी सारे अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी कवर करते जा रहे हैं, ठीक है। ऐसा आपको कंटेंट कोई भी नहीं प्रोवाइड करवाएगा पूरे यूट्यूब पे, ठीक है। एकदम हम जो है नंबर वन क्वालिटी का कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाते हैं। तो आपने जो है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है और अपने फ्रेंड ग्रुप में भी आप वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, इससे जो है आपके फ्रेंड्स को भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। कमेंट सेक्शन में आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है कि वीडियो आपको कैसा लगा। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Arun Kumar Mishra. Arun Kumar Mishra जो हैं ये एनएचआरसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 12 अक्टूबर 1993 को की गई थी। बात करें इसके हेडक्वार्टर्स की तो वो जो है नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है आपका भारतीय थल सेना के जो नए प्रमुख बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, Manoj Pande. Manoj Pande जो हैं ये भारतीय थल सेना के नए प्रमुख बन गए हैं। भारतीय थल सेना की बात है ये क्वेश्चन में, इसकी जो स्थापना है वो 1 अप्रैल 1895 को हुई थी। मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है और करंट उप प्रमुख हैं उपेंद्र द्विवेदी। नेक्स्ट है हमारा भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के जो नए सीईओ बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है अमित अग्रवाल, यानी कि option number C correct answer रहेगा आपका। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 28 जनवरी 2009 को की गई थी। नई दिल्ली में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है हमारा भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की जो अध्यक्ष बन गई उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Madhabi Puri Buch जो हैं ये सेबी की नए अध्यक्ष बनी है। सेबी जो है इसकी स्थापना हुई थी 12 अप्रैल 1988 को, मुंबई में इसके मुख्यालय हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज का आपका, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी कि सीबीआईसी के जो नए अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स वो कौन बन गए? तो वो बन गए हैं आपके Sanjay Kumar Agarwal. Option number D correct answer है। इसकी जो स्थापना है फ्रेंड्स सीबीआईसी की वो हुई थी 1 जनवरी 1964 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है आपका भारत के जो पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं वो कौन बने? तो वो बने हैं फ्रेंड्स धनंजय जशवंत चंद्रचूड़, यानी कि option number D correct answer है। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा।
नेक्स्ट हमारा भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? तो वो आपके हैं Somanath. Option number C right answer रहेगा आपका। फ्रेंड्स, इसरो जो है इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 को करी गई थी और संस्थापक हैं इसके विक्रम साराभाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल ब्यूरो बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो क्या राइट आंसर रहेगा? Option number A Roger Binny जो है फ्रेंड्स ये भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बन गए हैं। बीसीसीआई जो है इसकी स्थापना हुई थी फ्रेंड्स 1928 को, मुख्यालय इसके मुंबई में है। करंट जो सचिव हैं बीसीसीआई के उनका नाम है जय शाह, ठीक है। और उपाध्यक्ष कौन है बीसीसीआई के? राजीव शुक्ला। नेक्स्ट है आपका भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओए की पहली महिला अध्यक्ष जो बनी है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है पीटी उषा, जो कि एक एथलीट है। Option number B correct answer रहेगा। ये जो है ये भारतीय ओलंपिक संघ की फ्रेंड्स अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बन गई हैं। भारतीय ओलंपिक संघ जो है आपका इसकी स्थापना 1927 को की गई थी और नई दिल्ली में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है हमारा राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि एनटीए के जो नए महानिदेशक बन गए हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो एनटीए के नए महानिदेशक का नाम है सुबोध कुमार, यानी कि option number A correct answer रहेगा आपका। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। एनटीए जो है फ्रेंड्स इसकी बात आई है क्वेश्चन में, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं एनटीए से रिलेटेड। तो देखिए इसकी स्थापना 2017 में हुई थी, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत के जो नए लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए अपॉइंट हो चुके हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो right answer is option number B S S Dubey जो हैं ये भारत के नए सीजीए अपॉइंट हो चुके हैं। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं। तो एस एस दुबे जो है फ्रेंड्स ये हमारे 28वें नंबर के लेखा महानियंत्रक बने हैं। नेक्स्ट है हमारा संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number A doctor Manoj Soni जो है फ्रेंड्स ये यूपीएससी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हो चुके हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Nitin Gupta जो हैं ये सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की बात है ये हमारे क्वेश्चन में, तो इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता दूं। इसकी जो स्थापना है ये 1 जनवरी 1964 को की गई थी और मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आज का, परमाणु ऊर्जा आयोग के जो नए अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है अजीत कुमार मोहंती, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम राइट आंसर है।
परमाणु ऊर्जा आयोग जो है फ्रेंड्स, इसका गठन 3 अगस्त 1948 को करा गया था और मुंबई महाराष्ट्र में इसके जो है हेडक्वार्टर्स लोकेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा, संतोष कुमार यादव जो हैं ये भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के जो है नए अध्यक्ष बन गए हैं। क्वेश्चन में बात भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की आई है, आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। तो 1988 में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसके जो है मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बाईसवें विधि आयोग के जो अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी जो हैं फ्रेंड्स, ये बाईसवें विधि आयोग के नए अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी कि एनएससी के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Rajeev Laxman Karandikar. तो फ्रेंड्स राजीव लक्ष्मण करंदीकर जो हैं ये एनएससी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। एनएससी जो है फ्रेंड्स, इसका गठन करा गया था 2005 में और इसके जो मुख्यालय हैं ये नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी जो बने हैं वो कौन बने हैं? Right answer is option number B, Girish Chandra Murmu. Next है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी के जो नए अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, M Jagdish Kumar. विश्व अनुदान आयोग जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 1956 को हुई थी और नई दिल्ली में जो है इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष जो बने हैं उनका क्या नाम है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो सुमन के बैरी जो है फ्रेंड्स, ये नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष बन गए हैं, ठीक है, वाइस चेयरमैन जिसे कि इंग्लिश में कहा जाता है। तो ये आपने पॉइंट ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है हमारा अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Kalyan Chaubey. Akhil Bharatiya football महासंघ जो है फ्रेंड्स, जिसे कि ए I F F कहा जाता है यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, स्थापना इसकी जो है फ्रेंड्स 23 जून 1937 को हुई थी। नई दिल्ली में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, राज्यसभा के जो नए महासचिव बन गए उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर ए है, प्रमोद चंद्र मोदी जो है फ्रेंड्स, ये राज्यसभा के नए महासचिव बन गए हैं। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वहीं हम बात करें राज्यसभा के उपसभापति की, ठीक है, तो उनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह। और जो फ्रेंड्स राज्यसभा के विपक्ष के नेता हैं वो है मल्लिकार्जुन खड़गे। राज्यसभा के जो सदन के नेता हैं वो हैं पीयूष गोयल, ठीक है।
नेक्स्ट आपका भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए जो बने हैं वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा आपका अजीत डोभाल जो है ये भारत के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बन गए हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो पद है फ्रेंड्स, इस पद का गठन हुआ था 1998 को। वहीं अगर हम बात करें हमारे करंट उपराष्ट्रीय सलाह सुरक्षा सलाहकार की, तो उनका नाम भी आपको ध्यान में रखना है, पंकज कुमार सिंह जो हैं ये हमारे उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है, ठीक है। नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की हमने क्वेश्चन में बात करी, अजीत डोभाल बने हैं और उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार आपके हैं पंकज कुमार सिंह। नेक्स्ट है हमारा ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन यानी कि एबीसी के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A Srinivasan K Swamy. Audit bureau of circulation जो है ये स्थापित करा गया था 1948 को, मुंबई में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष के जो नए सीईओ अपॉइंट हुए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Sanjeev Agarwal. Next is Akhil Bharatiya rubber उद्योग के जो अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स नए, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A Shashi Singh. Shashi Singh जो है ये अखिल भारतीय रबर उद्योग संघ के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अखिल भारतीय रबर उद्योग संघ से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देती हूँ। तो स्थापना इसकी 1945 में करी गई थी। ये जो है ये रबर उद्योग और व्यापार के लिए सबसे बड़ा गैर लाभकारी गैर सरकारी जो है वो निकाय है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के प्रवर्तन निदेशालय के प्रभारी निदेशक के रूप में जो है वो किसे नियुक्त किया गया? Right answer is option number D Rahul Naveen को। प्रवर्तन निदेशालय जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना एक मई 1956 को की गई थी। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है प्रेस सूचना ब्यूरो यानी कि पीआईबी के जो नए प्रधान महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है मनीष देसाई, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये जो है ये प्रेस सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक बन गए हैं। प्रेस सूचना ब्यूरो जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 1919 में करी गई थी, ठीक है। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है हमारा आकाशवाणी और समाचार सेवा प्रभाग की जो नई प्रधान महानिदेशक बन गई फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है डॉक्टर वसुधा गुप्ता, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। ये जो है नई प्रधान महानिदेशक बन गई हैं किसकी? आकाशवाणी और समाचार सेवा प्रभाग की। इसी के साथ आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। तो नेशनल कैडेट कोर यानी कि एनसीसी के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है गुरवीर पाल सिंह, यानी कि option number D is the correct answer. Image के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं। एनसीसी की बात आई है क्वेश्चन में, एनसीसी से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए 1948 में स्थापित हुआ था एनसीसी, मुख्यालय इसकी नई दिल्ली में है। करंट में बात करें इसके उप महानिदेशक की तो उनका नाम है वी एम रेड्डी और इसका जो मोटो है वो है एकता और अनुशासन।
नेक्स्ट है हमारा राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्राधिकरण के नए निदेशक कौन बने? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा, गणेशन कन्नबिरान जो है फ्रेंड्स ये एनएएसी के नए निदेशक बन गए हैं। एनएएसी जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1994 में। अगर बात करें इसके मुख्यालय की तो बेंगलुरु कर्नाटका में इसके जो है मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आज का, भारतीय वाणिज्य और उद्योग संघ यानी कि एसोचैम के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो right answer option number C है आपका, अजय सिंह जो है ये एसोचैम के नए फ्रेंड्स प्रेसिडेंट बन गए हैं। एसोचैम जो है इसकी स्थापना 1920 में हुई थी और मुख्यालय इसके कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है हमारा steel authority of India limited यानी कि सेल के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो option number A right answer है अमरेंदु प्रकाश जो है ये सेल के नए अध्यक्ष अपॉइंट हो गए हैं। सेल जो है इसकी स्थापना मैं आपको बता देती हूँ 19 जनवरी 1954 को हुई थी और नई दिल्ली में इसके जो है हेडक्वार्टर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, institute of chartered accountant accountants of India के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर डी रहेगा, अनिकेत सुनील तलाटी जो है फ्रेंड्स ये institute of chartered accountants of India के नए अध्यक्ष बन गए हैं। आईसीएआई जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1949 को, मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। फ्रेंड्स जितने भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है वो सभी आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी कि सीएसआईआर की जो पहली महिला महानिदेशक बनी फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है नल्ला थम्बी कलाइसेल्वी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, इसकी स्थापना जानते हैं तो 26 सितंबर 1952 को इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में इसके जो है मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D Himanshu Pathak. भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद जो है ये स्थापित हुआ था 15 जुलाई 1929 को, मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में लोकेटेड है। नेक्स्ट है खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी कि केवीआईसी के जो नए सीईओ अपॉइंट हो गए हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है Vineet Kumar. Option number B right answer हो जाएगा। इमेज के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं। खादी और ग्रामोद्योग आयोग जो है फ्रेंड्स ये 1956 को स्थापित हुआ था, मुंबई में इसके मुख्यालय है। करंट अध्यक्ष की बात करें केवीआईसी के तो वो है मनोज कुमार। नेक्स्ट इज भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार जो बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? Right answer is option number A V Anant Nageswaran जो हैं ये भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार बने हैं। नेक्स्ट है राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने? Right answer is option number A Dinkar Gupta.
एनआईए जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 2009 को हुई थी और मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के जो करंट गवर्नर है फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो right answer option number B है आपका, शक्तिकांत दास जो हैं ये आरबीआई के करंट गवर्नर हैं। और आरबीआई जो है फ्रेंड्स, इसके करंट में चार डिप्टी गवर्नर्स हैं, ये भी आपने पॉइंट ध्यान में रखना है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना जो है ये हिल्टन यंग आयोग की सिफारिशों के आधार पर की गई थी। किस अधिनियम के तहत? भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत। स्थापना इसकी 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। मुंबई में इसके मुख्यालय हैं और प्रथम जो भारतीय गवर्नर थे इसके वो थे C D Deshmukh. Next is national stock exchange यानी कि एनएसई के जो नए एमडी और सीईओ बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Ashish Kumar Chauhan. NSE जो है फ्रेंड्स, इसका मुख्यालय मुंबई में है। 1992 में इसको स्थापित किया गया था। नेक्स्ट इज तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा, अरुण कुमार सिंह जो है फ्रेंड्स, ये ओएनजीसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम जो है ओएनजीसी, इसकी स्थापना हुई थी 14 अगस्त 1956 को, नई दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है हमारा वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष का क्या नाम है? Right answer is option number D, Om Birla. वहीं अगर हम बात करें लोकसभा के नए महासचिव की तो उनका नाम है उत्पल कुमार सिंह। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। क्वेश्चन में हमने बात करी थी लोकसभा अध्यक्ष की जो बन गया ओम बिरला, ठीक है। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी कि एनडीआरएफ के जो नए महानिदेशक बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Atul Karwal. NDRF की जो स्थापना है ये 19 जनवरी 2006 को की गई थी, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यानी कि एसपीजी के जो नए प्रमुख बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Alok Sharma. Special protection group जो है ये भारत के प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए गठित सशस्त्र बल है, जिसका कि गठन 1 अप्रैल 1985 को विशेष सुरक्षा समूह अधिनियम 1988 के तहत इसका जो है प्रावधान है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर आपका रहेगा option number C, Nitin Agarwal जो हैं ये बीएसएफ के नए महानिदेशक बन गए हैं। तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की बात है ये क्वेश्चन में, जिसे कि हिंदी में सीमा सुरक्षा बल कहा जाता है। बात करें इसकी स्थापना की तो 1 दिसंबर 1965 को जो है फ्रेंड्स बीएसएफ की स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसके हैं नई दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी का जो अतिरिक्त महानिदेशक है वो किसे नियुक्त किया गया? तो वो बन गए हैं दलजीत सिंह चौधरी, यानी कि option number D correct answer है आपका। एनएसजी जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 1986 को हुई थी, नई दिल्ली में इसके जो है वो हेडक्वार्टर्स हैं। Next is National Association of Software and Services Companies के जो नए अध्यक्ष बन गए वो कौन बने? तो नैस्कॉम के जो नए अध्यक्ष अपॉइंट हो चुके हैं वो हो गए हैं राजेश नाम्बियार, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम राइट आंसर है। नेसो नेसो नैस्कॉम जो है फ्रेंड्स, इसका National Association of Software and Services Companies इसका फुल फॉर्म है। स्थापना इसकी एक मार्च 1988 को हुई थी। मुख्यालय की बात करें तो नई दिल्ली में है। लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, नागरिक उड्डयन महानिदेशालय यानी कि डीजीसीए के नए महानिदेशक कौन बने? तो इनका नाम है विक्रम देवदत्त, यानी कि option number B right answer है आपका। ठीक है, डीजीसीए जो है इसका फुल फॉर्म होता है Directorate General of Civil Aviation, जिसका कि मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चंस वर्तमान में कौन क्या है इससे रिलेटेड। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आए होंगे। और आपको जो है अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं वीडियो आपको कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पे चाहिए ये भी आप ज़रूर बताइएगा। तो मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो फर्स्ट आपका क्वेश्चन है टेस्ट का, प्रसार भारती के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? फोर ऑप्शन आपके पास है, राइट आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के जो नए अध्यक्ष बने उनका क्या नाम है? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में राइट कर देना है। और फ्रेंड्स एंड में मैं आपको वीडियो के इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी, जो हमारी पेड पीडीएफ है जनवरी और फरवरी की Current Affairs की लॉन्च हो चुकी है। अगर आपको बाई करनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। यहाँ आपको हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ भी मिल जाएगी। और अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं, आपको इंग्लिश मीडियम में पढ़ना है तो इंग्लिश मीडियम में भी आपको सभी बुक्स मिल जाएंगी हमारी हमारी website W W dot Ravi books P D F dot com से। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, वहाँ से आप इन्हें ईजिली बाय कर सकते हैं और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। और हमारा मोबाइल ऐप भी लॉन्च हो चुका है Ravi study I Q G K के नाम से, तो इसे भी आपने प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए अब आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.